सबसे पहले ऋषिकेश आपके पास आ रही हूं क्योंकि आज हलचल आपके पास ही रहने वाली है। हालांकि संसद की कार्यवाही को लेकर भी वहां पर भी नजरें टिकी रहेगी क्योंकि वहां पर भी हंगामा होने के पूरे आसार आज दिख रहे हैं, वहां पर भी सांसद आज प्रदर्शन करते नजर आएंगे। लेकिन ऋषिकेश, आज की इस बैठक को लेकर क्या जानकारी, कौन कौन आज शामिल होने जा रहा है? क्योंकि सुबह सुबह यह भी खबर आई कि शायद हेमंत सोरेन नहीं पहुंच रहे हैं इस बैठक में।
आ, जी देखिए, बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। तकरीबन सैंतीस दल हैं जो जानकारी मिल रही है जो इस गठबंधन की बैठक का हिस्सा होंगे। हेमंत सोरेन इस वजह से नहीं आ रहे हैं कि सरकार आपके द्वार उनका कार्यक्रम लगा हुआ है, विधानसभा का सत्र चल रहा है, लेकिन उनके दो सांसद रिप्रेजेंटेटिव इस बैठक में मौजूद रहेंगे। जो सवाल आप पूछ रहे हैं कि क्या जो खास करके चुनौती थी पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के बाद INDIA गठबंधन के साथी दलों के बीच में, लग रहा है कि कल के सांसदों के निलंबन ने वो काम थोड़ा आसान कर दिया है, क्योंकि एक बार में इतने बड़े तादाद में लोकसभा और राज्यसभा के सांसदों का निलंबन करना विपक्ष के नेताओं को, ये बार बार इस बैठक के लिए एक अच्छा संकेत माना जा रहा है, क्योंकि जो तलखियां थी आपस के दलों में वो लगभग दूर होती दिख रही है। क्योंकि वजह है कि जिस सरकार के खिलाफ उन्हें लड़ना है और 24 में जिस चेहरे के खिलाफ उन्हें चुनाव लड़ना है, अगर उनकी संसद के अंदर की इस तरीके की नीतियां हैं तो आने वाले वक्त में अगर वो तिबारा इस संसद में आते हो तो उनकी नीतियां कैसी होगी, ये काफ़ी मुश्किल भरा विपक्ष के लिए चुनौती है। इसीलिए बार बार अरविंद Kejriwal की चाहे Mamata Banerjee से कल शाम में मुलाकात हुई हो, कल उत्तर प्रदेश Congress की जो अहम बैठक हुई इसमें मल्लिकार्जुन खड़गे, Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी को उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ने की बात हो, या फिर Nitish Kumar की तरफ से कहा गया कि जो Akhilesh Yadav के साथ हो या जो Congress के साथ बातचीत नहीं करना चाहते हैं दल, वो Nitish Kumar के जरिए बात करना चाह रहे हैं, चाहे वो मसला हो, या फिर Congress ने कहा स्पष्ट तौर पर उसकी कोशिश है कि 545 में से 300 से 320 सीटों के आसपास वो अपने पास रखना चाहती है, ये मसला हो, या फिर Mamata Banerjee ने कह दिया कि आप या तो हमारे साथ गठबंधन करें या लेफ्ट पार्टी के साथ जाएं, कोई एक के साथ उन्हें पश्चिम बंगाल में चुनना होगा। तो ये तमाम तरह की जो कोशिशें हैं, इस सब कोशिशों पर जो राहत की बात यह है कि सरकार जानबूझकर हमलावर है और जो विपक्ष का निलंबन हुआ है, ईडी का समन अरविंद Kejriwal को हुआ है, उससे विपक्ष की गोलबंदी ज़्यादा तेज हुई है। तीन बैठकों के मुकाबले आज के बैठक के हालात कुछ बदले बदले जरूर दिख रहे हैं, क्योंकि तीन राज्यों में Congress बैकफुट पर है शिकस्त के बाद, और Congress पर बेहद दबाव है कि जो क्षेत्रीय क्षत्रप हैं उनके साथ वो सीटों का तालमेल करे, और इसीलिए जो क्षेत्रीय क्षत्रप हैं वो गोलबंदी बनाकर Congress के साथ दबाव की राजनीति कर रहे हैं, क्योंकि जहां जहां क्षेत्रीय दल हैं, बिहार में चाहे आप देख लीजिए आरजेडी जेडीयू हो, बंगाल में Mamata Banerjee हो, तमिलनाडु में डीएमके हो, अरविंद Kejriwal पंजाब और दिल्ली में हो, ये तमाम लोग चाहते हैं कि bjp के मुकाबले क्षेत्रीय दलों का स्ट्राइक रेट ज़्यादा है, लिहाजा सीटों की संख्या उन राज्यों में उनके पास ज़्यादा रहे।
और Congress यही बात थोड़ा, चूंकि वो बड़े भाई की भूमिका में दिखना चाहती है, तो Congress की कोशिश है कि एक सम्मानजनक स्थिति में वो रहे। तो यही सबसे बड़ी आज की चुनौती भी है। लेकिन ईडी का समन अरविंद Kejriwal को भेजा जाना, सांसदों का निलंबन, सरकार के जिस तरीके से नीतियां रही है, जिस तरीके का उसका एक अलग मिजाज रहा है निलंबन को लेकर के, उसको लेकर विपक्ष पूरा गोलबंद दिख रहा है। और जब तीन बजे से बैठक शुरू होगी अशोका होटल में, तो ये देखना होगा कि विपक्ष क्या सकारात्मक तरीके से बात करती है। और सबसे नजरें Congress पर टिकी है कि Congress क्या विपक्षी दलों में जो क्षेत्रीय क्षत्रप हैं उनकी बातों को वो किस हद तक मानने को तैयार है, क्योंकि जो सूत्र जानकारी दे रहे हैं, कल की अहम बैठक के बाद sonia gandhi के आवास पर तमाम Congress के बड़े नेताओं की बैठक हुई, उन्हें ब्रीफ किया गया।
हम्म,
Congress संजीदा इसलिए भी दिख रही है कि उत्तर प्रदेश जो सबसे बड़ी चुनौती थी Akhilesh Yadav के साथ जो तल्खी आई थी, उसमें कहा गया कि Akhilesh Yadav के साथ सीटों का तालमेल करना है, लेकिन सम्मानजनक स्थिति हो, तो उत्तर प्रदेश के नेताओं का भी मन टटोला गया है। तो Congress संजीदा दिख रही है, वक्त कम है, लिहाजा Congress की कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में वो विपक्षी दलों को जोड़े और सीट शेयरिंग के फार्मूले को कम से कम शुरुआती अमली जामा वो जरूर पहनाए, या वो इस बात का कमिटमेंट करे कि वो उनके शर्तों पर तैयार हैं और Congress आगे बढ़ेगी, कोई भी कुर्बानी देने को तैयार है।
बिल्कुल बिल्कुल, वक्त बहुत कम है और काम बहुत ज्यादा है और ऐसे में एक कॉन्क्रीट रिजल्ट आज निकल कर आए इस बैठक के बाद, इसी पर सबकी निगाहें और सब उम्मीद भी यही कर रहे हैं।